Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Crompton Solarium Qube 15 लीटर वाला है वाटर हीटर Geyser, जिसे कि मैं लास्ट नाइन मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। नाइन मंथ बाद में क्या इसका कंडीशन है, क्या ये प्रॉपरली वर्क कर रहा भी है कि नहीं, कहीं से मुझे लीकेज देखने को मिला है, या फिर वाटर का हीटिंग टाइमिंग कितना है, या फिर कौन से एनवायरनमेंट में किस तरह प्रॉपरली वर्क करता है। सो ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जैसे कि ये मैंने अमेजोन से परचेस किया था six thousand nine hundred ninety nine rupees में। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये Geyser कोई seven thousand five hundred, eight thousand का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो सबसे पहला बॉक्स कंटेंट की बात कर ले तो इसके अंदर आपको है ना इनलेट और आउटलेट पाइप देखने को मिल जाएगा, Geyser आएगा, वारंटी कार्ड आएगा, यूजर मैन्युअल आएगा, सेफ्टी वाला आएगा। तो ये सारी चीजें आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है काफी लोग का इंस्टॉलेशन का। तो इंस्टॉलेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। आपको इस सिटी एरिया में रहते हो तो इसके अंदर आपको इंस्टॉलेशन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। फॉर एग्जांपल आपने कोई भी सिटी एरिया में मंगाया हुआ है पर आपको इंस्टॉलेशन कोई भी गांव एरिया में करना है, वो सिटी से मे बी थर्टी किलोमीटर twenty five kilometre दूर है, तब आपको हो सके चार्जेस पे करना पड़ सकता है। सो मैं सिटी एरिया में रहता हूँ तो मेरा इंस्टॉलेशन जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट था, कोई भी चार्जेस नहीं लिया। और इनके हिसाब से चार्जेस मांगा जाता है तो इन्होंने डायरेक्ट एक कस्टमर केयर नंबर दिया गया है। आप सिटी एरिया में हो तो वहां आपको इस कस्टमर केयर नंबर पे कॉल करके बोल सकते हो। तो आफ्टर एट नाइन मंथ बाद में जो कि बॉडी की क्वालिटी की बात करें तो बॉडी की क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम और अच्छी क्वालिटी है और इसका जो कि डिजाइन बहुत ही बेहतरीन बनाया गया है। ब्लैक एंड व्हाइट जो कि आपको फिनिशिंग देखने को मिल जाएगा। कलर का थोड़ा सा ग्लॉसी प्लस मैट फिनिश दिया गया है, तो जिससे कि आपके बाथरूम में और भी अच्छा लगेगा और क्यूबिक डिजाइन में बनाया गया है। तो एट नाइन मंथ बाद में इसमें मुझे कोई भी लीकेज वगैरह अभी तक देखने को नहीं मिला है। सब जगह जो कि प्रॉपरली एकदम पानी सप्लाई होता है, वो पाइप हो गया या फिर Geyser के अंदर हो गया या फिर कहीं से भी थोड़ा भी अभी तक लीकेज नहीं आया है। और सामने की ओर जो कि आपको एक नॉब देखने को मिल जाएगा, इस नॉब के थ्रू आप है ना टेम्परेचर भी कंट्रोल कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको 40 डिग्री सेल्सियस में भी 50 डिग्री सेल्सियस तक पानी गर्म करना है तो इतना आप सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। और इस नॉब की वजह से आपको ऑटोमेटिक थर्मोस्टेट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके कारण फॉर एग्जांपल आपने मॉर्निंग के टाइम पे इस Geyser को चालू कर दिया है पानी गर्म करने के लिए, बाद में फिर आप बाहर चल जाते हो तो ये ऑटोमेटिकली जैसे पानी गर्म हो जाता है जो लेवल पे आपने रखा हुआ है ऑटोमेटिकली पावर ऑफ हो जाएगा, तो जिससे कि आपका बिजली का भी सेविंग होएगा। और ऑलरेडी इसके अंदर आपको फाइव स्टार बिजली रेटिंग देखने को मिल जाती है, जिसके कारण ये और भी ज्यादा बेहतरीन है। और ये टोटल बिजली हमारा टू थाउजेंड वॉट लेता है, जो कि जब भी आप यूज करोगे पांच मिनट दस मिनट के लिए तब वो टू थाउजेंड वॉट लेगा, तो मतलब बहुत ही कम यूनिट आपका बिजली ये खाएगा। और ये ओवरऑल रस्ट प्रूफ दिया गया और एडवांस थ्री लेवल की जो कि इसके अंदर सेफ्टी दी गई है। ऊपर से नैनो पॉलीबॉन्ड टेक्नोलॉजी को यूज किया गया है, जिसके कारण इसके अंदर कोई भी क्रोजन वगैरह नहीं आएगा अंदर के एलिमेंट में।
और 8 बार प्रेशर भी देखने को मिल जाता है। फॉर एग्जांपल आप हाई राइस वाले बिल्डिंग में रहते हो तो वहां भी ये एकदम प्रॉपरली वर्क करेगा। और ये हार्ड वाटर के लिए भी बहुत ही बेहतरीन है। फॉर एग्जांपल आपके घर पे जो कि आपके खुद का ट्यूबवेल या फिर कुएं का पानी आता है तो थोड़ा सा हार्ड रहता है। तो जो हमारे नॉर्मल Geyser रहते हैं तीन हजार रुपये अढ़ाई हजार रुपये के आते हैं, तो वो अंदर के जो एलिमेंट रहते हैं वो हार्ड वाटर को ज्यादा टाइम तक जो कि सह नहीं पाते, तो इसमें जंग वगैरह जल्दी लग जाता है। पर इसके अंदर आपको ऐसा कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। ये हार्ड वाटर के लिए भी परफेक्टली है, आराम से लॉन्ग टाइम तक चल जाएगा। अब लॉन्ग टाइम की बात करें तो ऑलरेडी आपको जो कि इसके अंदर टैंक पे 7 ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है और ओवरऑल प्रोडक्ट पे जो कि अंदर का एलिमेंट बाहर का एलिमेंट पे 2 ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है। तो वारंटी भी बहुत ही अच्छी है, तो जिसके कि इतना टाइम तक आपका ईजिली चल जाएगा। और फॉर एग्जांपल आपको और भी लॉन्ग टाइम तक इसे चलाना है तो आप क्या कर सकते हो, जो कि ईयर में 2 बार जो कि 6-6 मंथ में इसे आप फ्लशिंग कर लीजिए। फ्लशिंग का मतलब होता है जैसे कि आपका इनलेट और आउटलेट का जो पाइप लगा हुआ है, जैसे विंटर सीजन खत्म हो जाता है तो वो पाइप को आपको खोल देना है और Geyser में से सारा का सारा पानी निकाल देना है। तो इससे क्या होएगा कि आपके Geyser के अंदर जो कि पानी नहीं रहेगा, मतलब विंटर का सीजन खत्म होते ही काफी लोग जो कि Geyser नहीं यूज करते हैं, पर वो लोग जो कि अंदर पानी स्टोर रहता है तो वो पानी के अंदर जो कि डस्ट वगैरह जमा हो जाती है और इससे जो कि जंग वगैरह ये सारी चीजें आने के चांसेस रहते हैं। तो आपका विंटर का सीजन जैसे ही खत्म होता है, समर सीजन आता है, तो आपको प्लग निकाल देना है Geyser का और Geyser के अंदर जो भी पानी वो इनलेट और आउटलेट पाइप को खोल के जो कि सारा का सारा पानी आपको निकाल देना और इस तरह जो कि आपके Geyser की लाइफ भी ज्यादा रहेगी और ज्यादा बेहतरीन और ज्यादा लॉन्ग टाइम तक चलेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हीटिंग टाइमिंग। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है कि कितने टाइम में ये हीट करता है। तो इसके अंदर जैसे कि आपको 15 लीटर की कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, तो 15 लीटर पानी मतलब बहुत ही ज्यादा पानी रहता है। तो ये इसको हीट करने के लिए अराउंड आपका मे बी 15 से लेके 20 मिनट तक लग जाएगा। तो जैसे कि मैं राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ जो कि हमारी ठंडी पड़ती है पर बाहर फ्रीज वगैरह नहीं होता है, ज्यादा ठंडी नहीं रहती है, मतलब पानी हमारा बर्फ जैसा नहीं जमता है। तो यहाँ जैसे कि मेरे घर पे इसे हीट करने में पानी को 15 मिनट ले लेता है, जो कि मैं सेट करता हूँ, जो कि 70 डिग्री 60 डिग्री सेल्सियस तक रखता हूँ और इसमें 15 लीटर और 15 लीटर और ऐड कर देता हूँ, जिससे कि ज्यादा पानी हो जाता है। तो ईजिली घर में जितने भी लोग हैं सब यूज कर लेते हैं, बार बार जो कि Geyser को चालू नहीं करना पड़ता है। और आप जैसे कि कश्मीर जैसे एरिया में रहते हो तो वहाँ पानी जो कि बाहर फ्रीज हो जाता है और काफी ज्यादा ठंडा रहता है, तो इसको थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर में लाने में थोड़ा सा ज्यादा टाइम लग जाता है, तो वहां मे बी 20 से लेकर 25 मिनट तक लग जाएगा। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका बाहर कितना ठंडी पड़ रहा है इस बेस पे, पर मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा 25 मिनट लेगा, इससे ज्यादा नहीं लेगा। सो, इस Geyser के बारे में ऑलमोस्ट मैंने सभी चीज़ें डिटेल में बता दी है। कुछ भी चीज़ मैं भूल गया रहा हूँ तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये मैंने अमेज़न से परचेज किया था 6999 का। अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये Geyser कोई 7500, 8000 का सेल कर रहे हैं। जो सेलर से मैंने परचेज किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेज किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.